तो अब यहाँ देखें भैया कुछ जो है वो बीमारी जो हैं आपके बॉडी के अंदर आती हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा और लिखना कैसे है पेपर के अंदर वो भी आप देखेंगे, ठीक है। तो डेंटल कैरीज यहाँ पर लिखा है, जो कि पहली जो कि आपकी एक तीत की बीमारी है ये एक तरीके से डेंटल कैरीज, ये काफ़ी दफ़ा पूछी जाती है। तो अगर ये आ जाए तो सिंपल इसकी जो डेफिनेशन आती है ज़्यादातर ना, तो आपको डेफिनेशन याद रखनी है, the destruction of enamel of tooth due to the action of bacteria, this is called dental caries. यानी कि आपका ये दांत होता है ना, दांत तीत होता है आप, तो ये जो उसका जो ये जो हिस्सा होता है ना, ये डायग्राम बना सकते हैं आप। तो ये जो होता है आपका मसूड़ा होता है जिसको हम कहते हैं, ठीक है। तो ये रेड रेड सा जो होता है ना, वो ये चीज़ होती है, यहाँ से खून निकलता है। ऊपर जो होता है ना इसके, ये आपका एक सॉलिड लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि वाइट होता है, जिसको हम कहते हैं प्रॉपर तीथ, ठीक है। ये होता है आपका तीत ऊपर इसके वाइट कलर का, और इसके जो कवरिंग जो होती है ना, इसको हम कहते हैं एनामिल। तो ये एनामिल का जो सड़ जाना, मतलब कि दांत का जो कहते हैं ना सड़ गया है, कीड़ा लग गया है, काला हो गया है, तो ये जब सारी चीज़ें हो रही होती हैं तो इसके एनामिल के ऊपर हो रही होती हैं, ठीक है। तो जब ये सड़ जाता है तो तो हम कहते हैं कि बीमारी कौन सी फॉर्म हो गई है, वो हो गई है डेंटल कैरीज फॉर्म हो गई है। अब एक चीज़ और वो याद रखनी क्या था, teeth enamel is dissolve and look like black. वही कि मतलब अगर कभी कभी समटाइम ऐसा भी होता है कि जो एनामल होता है ना, ये ये कभी कभी जो होता है बहुत ज़्यादा सड़ जाता है और इतना सड़ जाता है कि ये डिज़ोल्व हो जाता है और बिल्कुल ब्लैक सा लगने लगता है, बिल्कुल काला पड़ जाता है आपका तीथ। तो ये इन सारी चीज़ों में आ रहा होता है कि ये डेंटल कैरीज हैं। अब दो तीन और बीमारी के बारे में मैं आपको बताता हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है पेपर के लिहाज से ना। एंट्राइटस, तो ये इसकी डेफिनेशन भी पूछी जा सकती है और एमसीक्यूज़ में आ सकता है, तो इसलिए इसकी मैं आपको सिर्फ वर्ड बता रहा हूँ कि inflammation of large intestine due to virus and bacteria is called enteritis. यानी कि आप ये देख सकते हैं बीच में आपकी क्या है, स्मॉल इंटेस्टाइन जो कि हमने स्टडी कर चुके हैं हम, और इसके जो सराउंडिंग में क्या है, लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। तो ये आपके जो है वो लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर इस जगह पे या इस जगह पे, इस जगह पे कहीं भी जो है वो इन्फ्लेमेशन हो सकती है। तो जब भी ये इन्फ्लेमेशन हो यानी कि जलन मचे आपकी लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर, थोड़ा सा दर्द सा हो, पेन सा फील हो, तो सिंपल एज that वो क्यों पेन होता है, वो इसलिए होता है क्योंकि आप जब भी कोई चीज़ खा रहे होते हैं, कोई भी फूड ले रहे होते हैं, कोई भी चीज़ आपने खाई तो उसके अंदर बाय बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है वो बैक्टीरिया या फिर वायरस आ जाता है। तो जब वो बाय डिफ़ॉल्ट बैक्टीरिया और वायरस आपकी बॉडी के अंदर आ जाता है तो वो जाहिर सी बात है सबसे ज़्यादा री ऑब्जर्वेशन क्या हो रही होती है, लार्ज इंटेस्टाइन में री ऑब्जर्व हो रहा होता है ना। तो वाटर के अंदर भी वायरस आ सकता है, वाटर के अंदर भी बैक्टीरिया आ सकता है। तो जब वो री ऑब्जर्व हो रहा होता है तो लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर वो बैक्टीरिया या फिर वायरस रह जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, इंट्राइटस डिजीज़ कॉज होती है, और जिसकी वजह से आपको जो है वो जलन मचेगी, पेन हो सकता है, शदीद पेन हो सकता है। तो ये आपको याद रखना है, इंट्राइटस ये होता है। कॉलेरा का देखो, कॉलेरा क्या चीज़ है, देखो कॉलेरा वो चीज़ है कि जब आपकी बॉडी के अंदर वाटर के साथ बहुत ज़्यादा अमाउंट में बाइकार्बोनेट और सोडियम आयंस जो है वो निकल जाएं, रिमूव हो जाएं, तो जो है वो कॉलेरा की डिजीज़ जो होती है आपके बॉडी के अंदर आ जाती है। तो इसके अंदर जो होता है काफ़ी सारी डिसफंक्शनिंग हो रही होती है, आपकी बॉडी सही से काम नहीं कर रही होती, हो सकता है आपकी बॉडी डिहाइड्रेशन की तरफ भी चले जाए, आपको चक्कर आके आप गिर जाएँ, ठीक है, सर में दर्द होना स्टार्ट हो जाए, दिमाग सही से काम ना करे। तो ये तमाम जो बीमारी के जो सिम्टम्स हैं वो कॉलेरा के अंदर आते हैं। और ये क्यों होती है वो मैं आपको बता चुका हूँ कि आपकी बॉडी के अंदर बाय मिस्टेक बोलो या फिर आप बाय डिफ़ॉल्ट बोलो कि बायोकार्बोनेट और सोडियम आयंस, आपको पता है बायोकार्बोनेट और सोडियम आयंस आपकी बॉडी के अंदर बहुत लाजमी है ना, क्योंकि ये जो होते हैं वो बैलेंसिंग का काम करते हैं। हेमोस्टेसिस का आपने चैप्टर पढ़ा होगा ना, तो ये अगर आपकी बॉडी के अंदर वाटर के साथ जो होते हैं कभी-कभी बहुत ज़्यादा अमाउंट में निकल जाते हैं, बहुत ज़्यादा अमाउंट में एक्सीड हो जाते हैं with the help of urine के ज़रिए। तो होता क्या है फिर एक बीमारी कॉज होती है, उसका नाम है कॉलेरा। तो ये हो सकता है इसका एम सी क्यूज़ आ जाए, इसलिए ये पढ़ना लाजमी था। अब साइकोजेनिक डायरिया देखो क्या होता है। देखो साइको से निकला है साइको, यानी कि आपकी माइंड, ठीक है ना। तो साइकोजेनिक डायरिया, और डायरिया तो आपको पता है क्या होता है। तो साइकोजेनिक डायरिया क्या होता है, the diarrhoea which is cause by the tension is called psychogenic diarrhoea. इसका ये एम सी क्यूज़ काफ़ी दफ़ा आ चुका है कि मतलब कोई भी डायरिया हो रहा है तो आपको पता है वो क्यों हो रहा है, वो हो रहा है आपकी टेंशन की वजह से अगर हो रहा है, यानी कि आप स्ट्रेस ज़्यादा ले रहे हैं, आप जो है वो किसी चीज़ की टेंशन ज़्यादा ले रहे हैं, आपका या तो हो सकता है कोई ब्रेकअप हो चुका है तो उसकी आप टेंशन बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, तो उस टेंशन के थ्रू या फिर वो तमाम चीज़ों के थ्रू साइकोजेनिक डायरिया हो सकता है। तो इसलिए कुछ भी हो जाए कोई मसला नहीं, घबराना नहीं है। अब वो देखो एक होता है सिंपल डायरिया ना, एक हमने पढ़ा है साइकोजेनिक डायरिया, एक होता है सिंपल बिल्कुल डायरिया। तो डायरिया को अगर समझ में नहीं आया तो डायरिया मैं आपको बताता हूँ कि डायरिया बेसिकली आपके जो होता है वही लार्ज इंटेस्टाइन जो होती है ना, आप जो मूवमेंट होती है लार्ज इंटेस्टाइन होती है वो तेज़ हो जाती है। तो आप मतलब आपका जो वाशरूम जो आ रहा होता है, आपका स्टूल जो पास हो रहा होता है वो बहुत जल्दी जल्दी पास हो रहा होता है। तो बेसिकली जो एम सी क्यूज़ में काफ़ी दफ़ा पूछा गया है वो डायरिया के अंदर पूछा गया है कि क्या मेन चीज़ें जो होती हैं वो एक्सक्रीट आउट होती हैं बॉडी के अंदर। तो आपको पता होना चाहिए कि फूड बहुत लार्ज अमाउंट में जो होता है डायरिया के अंदर एक्सक्रीट आउट होता है, क्योंकि रीऑब्जर्वेशन नहीं हो रहा होता है इस फूड का ना। सोडियम ज़्यादा ज़्यादा आपकी बॉडी के अंदर एक्सक्रीट आउट हो जाता है, मिनरल जो होते हैं वो ज़्यादातर निकल जाते हैं आपकी बॉडी के अंदर। तो ये तीन चीज़ें आप याद रखें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है डायरिया के हवाले से। और डायरिया आपको पता है कि वही कि कोई भी जो है वो आप कोई गलत सलत बाहर की चीज़ खा लेते हैं तो उसके अंदर बैक्टीरिया आ जाता है, तो वो जो आपकी लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर इन्फेक्शन कॉज करता है, जिसकी वजह से क्या होता है डायरिया हो जाता है, ठीक है। तो वो आपको फिर जो है वो लूज़ मोशन भी लगते हैं इसके अंदर।
एक होता है डिसेंट्री, ये भी एक बीमारी, ये भी काफ़ी ज़्यादा पूछी गई है। अच्छा, डिसेंट्री के अंदर आपको ये तीन चीज़ें याद रखनी है, क्या? Stool, water, mucus and blood. Blood तो ब्लड मैंने इसलिए हाईलाइट किया क्योंकि डिसेंट्री और डायरिया में बच्चे जो होते हैं वो क्या करते हैं, मिक्स अप कर देते हैं, तो इसलिए डायरिया के अंदर ब्लड नहीं आता, डिसेंट्री के अंदर ब्लड आता है, ठीक है। तो जब आपकी बॉडी के बाहर जो होता है, जब आप एक्सक्रीट आउट कर रहे होते हैं तमाम चीज़ें, तो ब्लड अगर आ जाए तो कहते हैं डिसेंट्री है। डायरिया के अंदर ब्लड नहीं आएगा, ठीक है ना। तो जब भी आपको जैसे कि आपको लूज़ मोशन वगैरह लग रहे हैं, आप चेक कीजिएगा कि भैया आपके जो है बॉडी के अंदर ब्लड आ रहा ही नहीं आ रहा। तो अगर ब्लड आ रहा है साथ साथ तो इस मीन के डिसेंट्री हो गई आपको। तो ये घुमा फिरा के एम सी में पूछते हैं, इसलिए मैंने ब्लड को हाईलाइट किया। और ये होता क्यों है, ये बेसिकली बेसिलरी या फिर एमोबिक इन्फेक्शन की वजह से होता है, जो कि ज़ाहिर सी बात है आप जो भी चीज़ खाते हैं, वाटर लेते हैं, उसके अंदर ये होता है। और काफ़ी जो होता है ये एमोबिक इन्फेक्शन गंदे पानी पीने से आ जाता है। जब बहुत होते हैं ना कि भैया जिसको बॉयल करके पानी नहीं पीते, जो पानी आ रहा है भाई वही पी रहे जा रहे हैं, तो वो एक दिन के अंदर जो होता है उसका रिएक्शन जो है वो सामने नहीं आता भाई, आहिस्ता आहिस्ता करके जो है वो फिर ये इन्फेक्शन कर देता है, ठीक है। बहरहाल इसका भी इलाज है, कोई मसले की बात नहीं है। कॉन्स्टिपेशन का देखो, कॉन्स्टिपेशन क्या होती है, movement of large intestine is slow, यानी कि कॉन्स्टिपेशन तो बहुत सिंपल है, आपको तो पता ही है कि जो आपकी जो लार्ज मतलब जो मेन चीज़ हमको पढ़नी है वो ये पढ़नी है कि लार्ज इंटेस्टाइन की जो मूवमेंट होती है ना वो बहुत ज़्यादा स्लो हो जाती है, इतनी ज़्यादा स्लो आ जाती है कि भाई अब क्या बताएं, दो तीन दिन तक वॉशरूम में नहीं आ रहा होता आपको, दो तीन दिन तक आपकी पॉटी नहीं हो रही होती। तो ये जो हो रहा होता है वो कॉन्स्टिपेशन के अंदर हो रहा होता है। और उसका जो दूसरा पॉइंट है वो है constipation is also called the mother of all disease. ये तो भाई बहुत फेवरेट पॉइंट है एमसीक्यूज़ का कि कॉन्स्टिपेशन क्या है कि ये तमाम की तमाम बीमारियों का क्या है, माँ है, यानी कि मदर है। तो mother of all disease which is constipation. तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद होनी चाहिए। अब पाइल्स देखो, पाइल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है पढ़ना, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, हर जगह आता है। तो ये बेसिकली पाइल्स क्या होता है वो हम पढ़ते हैं। देखो तो स्लोइंग फूलना of veins near the anus is called piles, यानी कि आपको पता है कि जब एनस के जो, जो करीब करीब जो वेंस होती हैं अगर वो फूल जाएं तो जो है वो कहते हैं कि भैया पाइल्स कॉज हो गया आपको। अच्छा, अब ये वेंस किस तरह होती हैं मैं बताता हूँ आपको। और पहली चीज़ तो आपको याद रखनी है कि पाइल्स को जो है हम हेमोरॉइड्स भी कहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज़ के लिए। Piles is also called haemorrhoids, तो ये वर्ड याद रख लो, हर चीज़ में आएगा एमसीक्यूज़ के, एम कैट के अंदर बहुत दफ़ा पूछा गया है। अब देखो ये मैं आपको बताता हूँ, देखो ये आपका हो गया भैया एनस पूरा, ठीक है। तो ये एनस हो गया जहाँ से आपका स्टूल नीचे निकलता है। तो अब ये एनस के जो इधर देख रहे हो इंटरनल पाइल है और ये एक्सटर्नल पाइल है। तो ये जो वेन्स आपको मतलब ये यहाँ पर होती हैं आपकी वेन्स होती हैं इधर, ये फूल जाती हैं। देख रहे हो किस तरह फूली हुई है, ये होती स्ट्रेट होती हैं, लेकिन ये देखो यहाँ पर किस तरह फूली हुई हैं। और ऊपर वाली चीज़ को हम कहेंगे इंटरनल, नीचे वाली चीज़ को हम कहेंगे एक्सटर्नल पाइल। तो जब ये फूल जाती हैं तो पाइल हो जाता है, सिंपल एज that.
अब इस पॉइंट में क्या बता रहा है, इस पॉइंट में बता रहा है constipation is the common cause of pile, कि भैया ये भी इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू के लिए कि कॉन्स्टिपेशन जो होता है वो एक कॉमन कॉज होता है किसका, पाइल का। अब कैसे, देखो कॉन्स्टिपेशन के अंदर काफ़ी दिनों से यानी कि एक दो दिन के अंदर आपको जो है वो यहाँ से आपका स्टूल पास नहीं हो रहा, तो जाहिर सी बात है स्टूल जो है वो इसके मतलब लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा जमा हो जाएगा और जो प्रेशर जो यहाँ से निकल रहा होगा आपके एनएस के अंदर, तो ये जो प्रेशर जो है वो कॉज कर देगा आपकी वेंस को क्या करने में, मजबूर करने में कि ये फूल जाती हैं, रैशेस पड़ जाते हैं, तो ये वेंस फूल जाएंगी क्योंकि जाहिर सी बात है एक चीज़ को आप जितना दबा के रखेंगे, जितना स्टोर करके रखेंगे, वो सड़ेगी भी और एट the end उसके जो नुकसानात ही होते हैं। तो जाहिर सी बात है जब इतना सारा अमाउंट आपका स्टूल स्टोर हो जाएगा और ये नीचे एक्सक्रीट नहीं हो रहा होगा, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर बहुत सारे रिएक्शन कॉज होंगे और यहाँ पर आपकी नसें फूल जाएंगी। इसलिए कहते हैं कि भैया कॉन्स्टिपेशन जो है वो एक कॉमन क्या है, कॉज है किसका, पाइल का।